हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल आज मैं आप सब के सथ यह बेगन मसाला की रेसिपी सेयर करने वाली हूँ इसे धाबा स्टाइल बेगन मसाला भी बोलते हैं यह रेसिपी मैंने दिल्ली आके बनानी सीखी है और हमें बहुत ही पसंद है मेरे घर में सभी यह बह सबके साथ यह सबजी जाती है तो आप प्लीज एक बड़ ट्राइ करके देखिएगा तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी के इंगेडियन्स यहां पर मैंने टमाटा और अनियन चॉप करके रखा है और यह है ग्रीन चिली और इसके लिए लगेगा हमें मैंने यहां पर अब देख लेना अंदर भी कोई कीरा ना रहे और मसाले में मैं यहां पर ले रही हूं हल्दी और लाल मिच पाउडर धनिया और जीरा पाउडर और गड़म मसाला यह मसाला हमें रगेंगे और यहां पर मैं रिफाइन ओयल यूज करूंगी यह है धनिया नहीं सौरी अधर ग्लसुन का पेस्ट और यह है सौल्ट और यहां पर मैंने लिया है थोड़ा सा गरम मसाला लाल मिच पाउडर हल्दी पाउडर अधनिया और जीरा पाउडर और चाट पाऊडर। यहां पर चाट मसाला यूज करूंगी आज और यह है फ्रेश क्रीम इस रेशीपी पर मैं फ्रेश क्रीम भी आट करूंगी तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं इसका रेशीपी तो फ्रेंट्स मैं एक इंगिडियंस देखाना भूल गया थी तो यह है पटेटो यह भी मैं तो अभी मैं यहां पर मिक्सर ग्रेंडर पर मेरा सारे जो चॉप किया हुआ सब्जी था टामाटर अनियन एं ग्रींचिली इसको मैं पेस्ट मना लूँगी है अजिए अ अब सारे मसालों को मैं यहां से यहां पर मिक्स कर लूँगी देखिए थोड़ा सा ओयल डालके यहां पर मैं मसालों को मिक्स कर लूँगी पहले इस मसाले को मैं अभी अच्छी तरह से इसका एक पेस्ट पना लूँगी उसके बाद मैं इसको जो मेरे वेगन है उसके अंदर भड़ लूँगी इस मसाले को यह देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से ओयल डलके इसका मिक्स्चर बना लिया है इसका मैं इसका मैं आठा है अब मैं गैस पे पैंच चला दिया है अभी मैं इसमें ऑईल डाल लूँगी और इस ऑईल को अच्छी तरह से हीट कर लूँगी अच्छी तरह से उसके बाद मैं ये वेगन इसमें डालके फ्राइ कर लूँगी तो मैंने यहां पे पोटेटों को फ्राइ कर लिया है अभी मैंने जीरा दिया है जीरे को हलका सा भून लीजी उसके बाद मैंने थोड़ा सा मैंने एक रेट चिली दिया है ड्राइ रेट चिली उसके बाद मैंने यहां पे मेरी जो स्लाइस अनियन थी उसको डाल दूँगी अनियन को यहां पे मैं अच्छी तरह से भून लूँगी इसको अच्छी तरह सब फ्राइ कर लिजिए उसके बाद यहां पे मैंने कैपसिकम डाल दूँगी कैपसिकम और अनियन को मैंने यहां पे फ्राइ कर लूँगी अब देखिए यहां पे मेरा अनियन और अप्सिकम को मैंने फ्राइ कर लिया है यहां पर मैं पैन पर थोड़ा सा और ओयल डालूंगी अब मैं इस तेल में मेरी जो पेस्ट मैंने बना रखी थी टामाटर अनियन और गिंचिली का वो पेस्ट डाल दूंगी अब इस पेस्ट को अच्छी तरह से मैं भून लूंगी इसमें मैंने जिंजर वेली का पेस्ट डाल दिया और इसको हलका सा भून के इसमें सारे मसाले डाल दूंगी और नमक डाल दीजी यहां पर अपने स्वाद अनुसर अब मैं इस मसाले को अच्छी तरह से भूनोंगी गैस को यहां पर धीमी कर दीजी आप मैंने यहां पर मसाले को थोड़ी देर के लिए ठके रख दिया था और थोड़ी देर के बाद उसका धकन हटा के आपको फिर से इस भूनना होगा अच्छी तरह से चला लेजिए इसको अब मैं इसको धकन हटा के इसको थोड़ी देर चला लोंगी उसके बाद यहां पर मैंने जो फ्राई क्यों पेटेटों था वो डाल दोंगी और उसको अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर लोंगी उसके बाद मैंने मेहां पर मेरा फ्राई क्यों हुए जो बैगन था वो भी डाल दिया इसको अभी मसाले के साथ भूनना है कुटेर के लिए अब यह मेरा बैगन और आलू एकदम अच्छी तरह से भून चुका है मसाले के साथ अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी फिर थोड़ा दिर चलाने के बाद और थोड़ा सा पानी डालूंगी इसमें अब मेरी यह सब्जे लगब दोग तक शाने में थे अब मेरी यह सब्जे लगब गदाना है यह भुख तेयार है अब बहु त मैं इसमें पांस इंगेडियENS एस रेसिपी की और दालूंगी और है ए पत्लाइन केपसिकम थक्राइब यह तलना विश्णान के Honno मेंठा इस तरह रेसी बी में इससे ही जो होती है सब्जी का में जो टेस्ट है वो आती है को बाला है कि अाह मFr cetteुड़ completion झोल्ग họcाती कि लाओ़का वोग पूल्का काप में णिजर कि कि एगे साथ हूँ उल्का इसाथ सोटारी कि झादी है फंपली को पॉड़े साथ है डोप्षोर अजिर नहीं 물 बाला है नहीं बाला है कर दो कर दो कर दो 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 कर दो कि बख़ औरा दो कि अजयर कि वो पुट दो या लाई कर दो प्राफ प्राफ। और नह जह एग। खिव कर दोल को जह है झाल पत्ष्ट कर दो झाल देखिए मेरी सब्जी लगबग तैयार है अब इसमें मैं गड़ा मसाला डालूंगी मैं यहां पर गड़म मसाला डालने के बाद इसको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए सब्जी के साथ और यह जो लास्ट इंगिडियेंस है मेरी फ्रेश क्रीम इसको भी डाल दीजिए यह डालने से इस टेप को आप स्किप कर सकते हो फ्रेश क्रीम को लेकिन अ मेरे पास था गर में अवेलेवल इसलिए मैंने यहां पर डाला है अगर आप चाहो तो आप स्किप कर सकते हो लेकिन यह फिस्क्रीम देने से ना यह सबजी का टेस्ट बहुत अच्छा होता है मैंने देखा है जब मैं बिना फेस्क्रीम के बनाती हूँ तब उतना अच्छा नहीं लगता जब मैं फेस्क्रीम डालती हूँ तो बहुत ही अच्छा लगता है हो सके तो आप फेस्क्रीम डाल दीजिए और हाँ यहां पर मैंने लास्ट में धनिया डाल दिया है तो यहां पर मेरी धावा स्टाइल बैगन मसाला जो है तैयार हो चुकी है अब बस इसको मैं एक बोल में रख दूँगी आप इसको गैस से तुरंती मतलब सिप्ट करिए बोल में क्योंकि अगर आप गैस पर रख के ढख के छोड़ देंगे तो यह बहुत ही जादा ड्राइ हो जाएगा लेकिन मुझे इसमें हलका से ग्रेवी पसंद है तो इसको मैं गैस पर नहीं रखते हूँ अगर आपको थोड आपको प्रेशिपी आपको कैसी लगी मुझे प्लीज बताना कॉमेंट करके और अगर मेरी यह वीडियो अपको अच्छी लगी हो तो फ्लीज लाइक करिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी फैमिली की मेंबर बन जाईए और मेरे साथ रहिए थैंक्स फॉर झाल